नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जो दवा बताने जा रहा हूं ये अपने आप में एनर्जी का खजाना होती है। इसे बहुत सारी बीमारियों में यूज़ किया जाता है और आयुर्वेद में इसका बहुत प्राचीन समय से उपयोग किया जा रहा है। बहुत कम होम्योपैथिक डॉक्टर है जो इस दवा का होम्योपैथिक पद्धति से उपयोग करते हैं। दोस्तों आपने shilajit का नाम सुना होगा। Shilajit हिमालय की चट्टानों और पहाड़ों पर पाया जाने वाला एक पदार्थ होता है जो हिमालय पर आप जानते होंगे कि बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट होते हैं, ऐसे बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं जिनसे हमें चिकित्सीय विरासत मिलती है, जिससे हमें बहुत सारी औषधियाँ प्राप्त होती है। समय के साथ ये दोस्तों प्लांट जो होते हैं वो धीरे धीरे डिकम्पोज होते जाते हैं, तो इनसे निकलने वाले मिनरल्स जो है वो एक जगह जमा होकर धीरे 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 एक परत सी बना लेते हैं। वो चिपचिपे किंतु कठोर पदार्थ के रूप में ये प्राप्त होते हैं। इसी को दोस्तों shilajit कहा जाता है। चूंकि इसमें हिमालय में पाए जाने वाले बहुत सारे मेडिसिनल मेडिसिनल प्लांट के गुण भरे होते हैं, इसलिए दोस्तों ये बहुत सारी बीमारियों में इस्तेमाल होता है। लोगों के मन में एक भ्रांति भी है कि shilajit को केवल यौन रोगों में इस्तेमाल किया जाता है, किंतु ऐसा नहीं है। Shilajit सर से लेकर के पांव तक बहुत सारी बीमारियों में इस्तेमाल होता है। अपने आप में तो दोस्तों shilajit को एनर्जी का खजाना कहा जाता है, किंतु जब उसी shilajit का होम्योपैथिक पद्धति से उपयोग किया जाता है तो ये और भी ज्यादा गुणकारी बन जाता है। क्योंकि होम्योपैथी में ऐसा माना जाता है कि यदि आप किसी भी पदार्थ को होम्योपैथिक चिकित्सा पद्धति से जब उसे ताकत प्रदान करते हैं, जब उसे पोटेंटाइज्ड करते हैं, तो उसके जो नकारात्मक गुण हैं वो बहुत कम हो जाते हैं और जो सकारात्मक गुण हैं, जो उसके लाभ हैं, वो बहुत अधिक गुना बढ़ जाते हैं। तो जब आप इसी चीज़ को होम्योपैथिक पद्धति से बना करके पेशेंट को देते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। चलिए बात करते हैं shilajit को यदि हम होम्योपैथिक पद्धति से देते हैं तो मरीज को क्या-क्या लाभ प्राप्त हो सकते हैं। Shilajit का दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि ये एनर्जी का खजाना होती है, इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, मतलब ये शरीर में फ्री रेडिकल्स को बढ़ने से रोकती है, शरीर में ऑक्सीजन का उत्पादन अधिक मात्रा में करती है, आरबीसीज को बढ़ाती है, हीमोग्लोबिन लेवल बढ़ाती है, यह एंटी इंफ्लामेटरी होती है, सूजन को, दर्द को कम करने का काम करती है। दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण ये जो shilajit का हम होम्योपैथिक पद्धति से यूज करते हैं, ये आप मेरे हाथ में देखेंगे, यहाँ पर आपको देखेगा asphaltum 6 पोटेंसी में। Shilajit का दोस्तों होम्योपैथी में asphaltum नाम से ये जानी जाती है। 6 पोटेंसी मतलब ये इसकी 6 ताकत में बनी हुई दवा है। अभी आप में से बहुत सारे लोग सोचेंगे कि होम्योपैथी में ये दवा तो अवेलेबल नहीं होती, तो मैं आपको एक छोटा सा प्रूफ देता हूँ। यहाँ पर मैं मेडिसिन का नाम छुपा रहा हूँ, यहाँ पर आपको एक पेटेंट दिख रहा है जहां पर लिखा हुआ है होम्योपैथिक औषधि, और यदि मैं इसे इस तरह शिफ्ट करूंगा तो यहाँ पर आपको दिखेगा लिखा हुआ asphaltum 2x potency में। मैं इसकी पिक्चर लेकर यहाँ पर डाल दूंगा आपको प्रूफ के लिए कि एसफाल्ट से होम्योपैथी में बड़ी-बड़ी कंपनियां भी दवा बनाती है, परंतु वो इजीली अवेलेबल नहीं होती। तो इसी प्रकार से ये एक दवा है एसफाल्ट 6 पोटेंसी में, मतलब हमने shilajit को 6 पोटेंसी तक आगे ताकतवर बना दिया है।
बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर आपका ये जो 45 दिन का फार्मूला ये इतना ताकतवर कैसे है, ये कैसे इतना अच्छा असर करता है यौन रोगों में? तो उसका कारण ये है कि जैसे हमने इसमें कैलेडियम डाला हुआ है, टाइटेनियम डाला हुआ है, उसी प्रकार से ये जो छोटी बाटल दिख रही है इसमें हमने asphaltum भी 6 पोटेंसी में मिलाया हुआ है, जिसके कारण हमें ये बहुत ही शानदार परिणाम देते हैं। चलिए मेन मुद्दे पे वापस आते हैं कि आखिर कैसे एसफाल्ट, asphaltum 6 पोटेंसी में आपके शरीर में बेहतर लाभ प्रदान करती है। तो सबसे पहले तो दोस्तों ये मेमोरी को बढ़ाने का काम करती है, आपके ब्रेन के फंक्शन को इंप्रूव करती है। तो जो भी व्यक्ति यदि मानसिक रोगों से ग्रस्त है तो वो asphaltum 6 पोटेंसी में लेकर के अपने आप को पहले से बेहतर महसूस कर सकते हैं। दोस्तों जो ब्रेन में न्यूरॉन्स होते हैं, जो डीजनरेशन का काम होता है, जो सेल्स नष्ट होती है, ये उन सेल के नष्ट होने की दर को कम करती है, साथ ही साथ जो सेल नष्ट हो चुकी है उन्हें भी रिजेनोवेट करने का काम करती है, मतलब फिर से रिपेयर करके बनाने का काम करती है। तो ब्रेन की मेमोरी पावर बढ़ती है, ब्रेन याददाश्त तेज होती है, निर्णय लेने की क्षमता तेज होती है, व्यक्ति को जो हमेशा कंफ्यूजन बना रहता है उस कंफ्यूजन से बाहर आता है। तो बहुत सारी ऐसी बीमारियां जिसमें याददाश्त व्यक्ति की कम हो जाती है बुढ़ापे में, जैसे Alzheimer disease, dementia, Parkinson disease, उसमें दोस्तों हम इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों ब्रेन के बाद बात करेंगे तो shilajit को रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में भी यूज किया जाता है। यदि कोई व्यक्ति की इम्यूनिटी कमजोर है, बार बार सर्दी खांसी का शिकार होता है, तो asphaltum 6 पोटेंसी में दे सकते हैं, क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण इम्यूनिटी भी बढ़ाती है और एलर्जी से भी शरीर को बचाने का काम करती है। एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण शरीर में चूंकि ऑक्सीजन अधिक मात्रा में जाती है तो ये त्वचा को ज़्यादा समय तक जो है दोस्तों जवान बनाए रखती है, बुढ़ापे को रोक कर रखती है। पेट रोगों के लिए भी दोस्तों ये बहुत ज़्यादा लाभकारी है, किंतु यदि आप इसे आयुर्वेदिक रूप में लेंगे तो ऐसा माना जाता है कि ये पेट में गर्मी पैदा करती है। कई लोग जिन्हें गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है उन्हें दिक्कत हो सकती है, परंतु होम्योपैथिक तरह से लेने में आपको इस प्रकार की कोई समस्या नहीं होती और ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी मजबूत करने का काम करती है। दोस्तों shilajit की तरह ही उससे बनी हुई asphaltum 6 डायबिटीज को भी कंट्रोल करने का काम करती है, कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करने का काम करती है। इसके साथ साथ यदि कोई व्यक्ति हाई बीपी का शिकार है तो चूंकि ये मेंटल सिम्टम्स जो है वहां पर एकाग्रता और काल्मनेस जो है उसको बढ़ाती है, शांत चित्तता बढ़ाती है, इस तरह से ये बीपी को भी दोस्तों लेवल में लाने का काम करती है। इसके अलावा इसकी बात करें तो इसे किडनी और मूत्र विकारों में भी यूज किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को पथरी के कारण बार-बार किडनी या मूत्र विकार संबंधी समस्याएं होती है तो इसे देने से उसकी किडनी की हालत भी दोस्तों बहुत हद तक सुधरती है, मजबूत होती है और यूरिन के जो सिम्टम्स आ रहे हैं उसमें भी व्यक्ति को राहत मिलती है। इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है दोस्तों यौन रोगों में। ऐसा नहीं है कि केवल यौन रोगों में होता है, परंतु यौन रोगों में ये बहुत पावरफुल मेडिसिन है। जैसा मैंने आपको बताया, यहाँ पर मैं फोटो भी डाल रहा हूँ कि ये जो हमारा 45 दिन का कोर्स है ये पूरे भारत में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। तो इसमें हम जो मेडिसिन डालते हैं वो मेडिसिन में एक ये asphaltum 6 पोटेंसी भी होती है, बहुत पावरफुल मेडिसिन को बना देती है। दूसरी homeopathic medicine जो सेक्सुअल weakness में दे देती है उनकी भी पावर को बढ़ा देती है। तो क्या क्या काम करती है दोस्तों ये?
ये टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ाती है, ये शुक्राणु का स्तर बढ़ाती है। तो यदि कोई व्यक्ति इनफर्टिलिटी से परेशान है या ओलिगोस्पर्मिया, एजोस्पर्मिया से परेशान है, उसका स्पर्म काउंट बहुत ही लो है, तो इससे लेकर के स्पर्म काउंट को वो बढ़ा सकता है। हालांकि साथ में दूसरी homeopathic medicine से भी लेना आवश्यक होती है। इसके अलावा दोस्तों ये टाइम को बढ़ाने का काम भी करता है। जैसे इसका नाम ये shilajit, जो शिलाओं तक को जीत ले, तो इसी तरह से दोस्तों ये टाइम को स्थिरता प्रदान करती है पुरुष को, तो उसकी टाइमिंग शक्ति जो होती है, उसका जो stamina है वो बढ़ता है। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में भी लाभ करती है, जैसा मैंने आपको बताया एंटीऑक्सीडेंट है, ब्लड सर्कुलेशन को भी ज़्यादा बढ़ाती है, तो बेहतर तरीके से ये आपको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में भी लाभ देती है। टाइमिंग की कमी में भी ये आपको बहुत ज़्यादा लाभ देती है। दोस्तों कई सारी महिलाएं ऐसी होंगी जो यौनेच्छा की कमी से परेशान है। कई सारे जेंट्स आते हैं जिनके महिला पार्टनर इंटरेस्ट नहीं लेती, तो ये महिला और पुरुष दोनों में ही यौन इच्छा को बढ़ाती है, अंदर से ही इच्छा पैदा करती है, जागृत करती है, तो व्यक्ति जो है एक स्वस्थ शादीशुदा जिंदगी जीने के लिए अग्रसर होता है। इसके अलावा दोस्तों ये महिलाओं में मेंसेस को भी नॉर्मल करती है। जहां जहां भी महिलाओं में मेंसेस यदि इर्रेगुलर हो रहे हैं तो ये उसे भी नॉर्मल करने का काम करती है। ये शरीर को एनर्जी प्रदान करती है। तो यदि किसी व्यक्ति को दिन भर थका थका लगता है, दिन भर अपने आप में एनर्जी की कमी लगती है, तो asphaltum 6 यदि आप देंगे सुबह दोपहर रात दिन में 3 बार, इसे देने का अलग अलग तरीका होता है, हर जगह कैसे यूज करता है वो एक अलग मैटर है, आपका डॉक्टर आपको बेहतर बता सकता है आपकी स्थिति और कंडीशन को देखते हुए। तो ये आपके अंदर एनर्जी भरेगा। दिन भर आपको यदि ऐसा लग रहा है थका हुआ, तो आपके अंदर एनर्जी को भर करके आपके अंदर एक जोश जगाएगा, ताकि आपको दिन भर एनर्जी वान, एक एनर्जी वाला जो है लग सके। खून की कमी को दूर करने के लिए भी इसका यूज आप कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे ये एंटी इन्फ्लामेटरी होता है तो जोड़ों के दर्द में ये बहुत लाभकारी होता है। और यदि मैं बात करूं कि सबसे प्रथम नंबर पर यदि इसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है जो यौन रोगों में, तो दूसरे नंबर पर इसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है दोस्तों गठिया को दूर करने के लिए, आर्थराइटिस को दूर करने के लिए, जोड़ों के विकार को दूर करने के लिए, जोड़ों के दर्द सूजन सभी को ठीक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो कुछ इसकी ग्रेड होती है। यदि सबसे ज़्यादा यौन रोगों को दूर करने के लिए, दूसरे नंबर पे हड्डी संबंधी रोगों को दूर करने के लिए, तीसरे नंबर पर मस्तिष्क की तरावट के लिए, याददाश्त बढ़ाने के लिए, एकाग्रता बढ़ाने के लिए, कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए, इसके अलावा निर्णय क्षमता बढ़ाने के लिए या बुढ़ापे में जो मस्तिष्क संबंधी बीमारियां पैदा हो रही है उन्हें दूर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो आपने देखा किस प्रकार से बहुत सारे रोगों में काम आता है shilajit से बनने वाली होम्योपैथिक दवा asphaltum 6। तो आप भी कोशिश कीजिए इसे होम्योपैथिक पद्धति से बनवा करके यूज़ करने की, ताकि इसके आपको बहुत ज़्यादा पावरफुल रिजल्ट मिल सके। डोज जो है वो प्रत्येक बीमारी में अलग अलग होती है। यदि आप asphaltum 6 का यूज़ करते हैं तो मेरी सलाह है कि आप इसे 4 से 5 बूंद सुबह और रात में, दिन में 2 बार इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। एक ये कॉमन क्राइटेरिया मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी फिर पेशेंट के हिसाब से और डिसीज़ के हिसाब से इसकी डोज जो है आगे पीछे और अलग अलग हो सकती है। हम इसे दूसरी मेडिसिन के कॉम्बिनेशन के साथ यूज़ करते हैं, जैसे सेक्सुअल weakness में इसे देते हैं कैलेडियम, टाइटेनियम, योहिम्बिनम, जिनसेंग वगैरह के साथ, तो गठिया और आर्थराइटिस में इसे देते हैं।
सिम्फाइटम, रूटा, लीडमपाल वगैरह के साथ। मेमोरी में इसका यूज़ किया जाता है ब्राह्मी के मदर टिंचर के साथ, जेल्सियम के साथ, एवेना सेटाइवा के साथ। इसी प्रकार से मूत्र विकार में इसके साथ साथ जो है सरसापरिल्ला या बर्बेरिस वल्गेरिस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। तो डिपेंड करता है किस मेडिसिन के साथ हम इसका यूज़ कहाँ पर कर सकते हैं। परंतु यदि आपको आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति की तरह से shilajit लेने में दिक्कत हो रही है तो एक बार होम्योपैथिक तरह से shilajit यानी कि asphaltum लेने की कोशिश जरूर कीजिएगा, परंतु अपने डॉक्टर के मार्गदर्शन में। उम्मीद करूंगा दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।